Question number seven, write the decimal expansion of one upon seven, hence write the decimal expansion of two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven and six upon seven. तो डेसिमल एक्सपेंशन लिखना है वन अपॉन सेवन का, और इसके हेल्प से जो इसका डेसिमल एक्सपेंशन आएगा वन अपॉन सेवन का, उसी का हेल्प से हम ये सबका फाइंड कर लेंगे बिना इनको डिवाइड किए ही। तो वन अपॉन सेवन का डेसिमल एक्सपेंशन फाइंड करने के लिए सबसे पहले हमें वन में सेवन से डिवाइड करना होगा। तो हम वन में सेवन से यहाँ पर डिवाइड कर देते हैं। तो पहली बार जाएगा जीरो पॉइंट लेंगे डेसिमल, तब जीरो बढ़ेगा, सेवन वन जा सेवन, आपका जो यहाँ पर रिमाइंडर आएगा थ्री और जीरो ऑलरेडी बढ़ जाएगा, फिर सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, रिमाइंडर आएगा टू। देखिए यहाँ पर जब रिमाइंडर आ रहा है आपके पास तो उसको ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर रिमाइंडर आया था थ्री, ये माइनस करने पर आया टू और ऑटोमेटिकली जीरो बढ़ता रहेगा क्योंकि डेसिमल लगा हुआ है। तो सेवन टू जा फोर्टीन, यहाँ पे आएगा सिक्स जीरो, अब यहाँ पर रिमाइंडर सिक्स आया था, फिर सेवन फाइव सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, अब रिमाइंडर देखिए क्या आएगा, फोर आ गया रिमाइंडर। अब ले जाएंगे सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव रिमाइंडर, अब यहाँ फाइव रिमाइंडर बच रहा है, फिर जीरो, अब सेवन टाइम्स जाएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, अब रिमाइंडर क्या आएगा, नाइन वन आएगा। और ये जो वन रिमाइंडर आया यहीं पर आप रुक जाएंगे, क्योंकि अब यहाँ से रिपीटिशन स्टार्ट होगा, क्योंकि वन यहाँ पर है, यहाँ से स्टार्ट जब किए थे तो वन ही था यहाँ पर, तो अब यहाँ पर रिपीटिशन स्टार्ट होगी, तो क्यों ना हम यही आंसर ले लें, फिर क्यों रिपीट करें फिर बार बार। तो हमारे पास जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा zero point one four two eight five seven बार। ये बार बता रहा है कि ये जो ब्लॉक ऑफ डिजिट्स हैं वही रिपीट करेंगे बार बार, मतलब कि one four two eight five seven के बाद one four two eight five seven, one four two eight five seven ऐसे आता रहेगा। तो हमें फाइनली आंसर मिल गया वन अपॉन सेवन का डेसिमल एक्सपेंशन, और वह मिल गया zero point one four two eight five seven. अब हम चाहते हैं टू अपॉन सेवन का निकालना, इन सभी का निकालना बिना डिवाइड किए। ओके, यहाँ पर देख करके हम आप फाइंड कर सकते हैं तुरंत, और हमें राइट करना है बस, यहाँ बोला है कि राइट the, है ना। तो ध्यान दीजिए कैसे करेंगे। यहाँ पर जो मैं आपको कह रहा था बार बार कि आप इसके रिमाइंडर को ध्यान दीजिए, जो यहाँ पर आ रहा है रिमाइंडर, देखिए यहाँ पर थ्री आया था, थ्री आया था तो यहाँ भी देखिए थ्री है, टू है तो टू यहाँ भी देखिए है, यहाँ देखिए सिक्स आया रिमाइंडर तो यहाँ पर देखिए सिक्स है, यहाँ देखिए फोर है तो यहाँ भी फोर है, यहाँ फाइव है तो यहाँ भी फाइव है, और उसके बाद देखिए नहीं है, वन आ गया, मतलब रिपीट होने लगा था इसमें। तो ये एक सीक्वेंस है, ध्यान दीजिए कैसे फाइंड करेंगे टू अपान सेवन का डेसिमल एक्सपेंशन। सबसे पहले आप लिख लेंगे two upon seven is equal to zero point तो लगाएंगे लगाएंगे, इसके बाद जो ब्लॉक ऑफ डिजिट्स आएंगे वो कहाँ से स्टार्ट होगा, बस यही क्वेश्चन है। तो टू देखिए टू रिमाइंडर यहाँ पे कहाँ पे आया था, तो टू यहाँ पे आया, टू रिमाइंडर यहाँ पे आया तो थर्ड प्रोसेस पे आया, मतलब कि वन टू थ्री, मतलब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। इसको पहले लिखेंगे आप, मतलब कि जीरो पॉइंट के बाद लिखेंगे टू, ये टू, उसके बाद एट फाइव सेवन, फिर ऐसे घूम करके रोटेट करके फिर वन फोर ऐसे लिखेंगे, ठीक है। तो two eight five seven, two eight five seven, फिर वन फोर वन फोर हो गया इसका। अब यदि हमें थ्री अपान सेवन का लिखना है तो जीरो पॉइंट लगा देंगे, उसके बाद देखेंगे थ्री रिमाइंडर यहाँ पे कहाँ पे आया था, तो यहाँ पे आया था सेकंड प्रोसेस पे, तो यहाँ पर फोर से स्टार्ट करेंगे, तो four two eight five seven one, four two eight five seven one, this will be the decimal expansion of three upon seven. Four upon seven, अब देखेंगे कि फोर कहाँ पे आया था रिमाइंडर, फोर यहाँ पे देखिए आया है, तो कितने पे आया, one two three four, fifth वाले प्रोसेस में, मतलब कि one two three four fifth, यहाँ से, यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो करेंगे क्या, जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे फाइव सेवन, फिर शुरू से चले जाएंगे, ठीक है, तो zero point five seven one four two eight, one four two eight, clear. बस ऐसे ही करना है। फाइव अपॉन सेवन को निकालना है, सिंपल आप देखिए कि रिमाइंडर कहाँ पे फाइव आया था, तो फाइव रिमाइंडर यहाँ पे लास्ट में आया था, तो मतलब कि सेवन से स्टार्ट होगा, यहाँ से स्टार्ट होगा, तो लिखेंगे क्या zero point seven, zero point seven, फिर स्टार्ट हो जाएगा zero point seven one four two eight five. तो these will be the decimal expansions of all these. Okay, question number eight, express the following numbers in the form p upon q where p and q are both integers and q is not equal to zero. तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हमें Rational Numbers दिए हुए हैं डेसिमल फॉर्म में और इनको कन्वर्ट करना है p upon q के फॉर्म में। तो यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट है, पहले हम कॉन्सेप्ट पे ध्यान देते हैं। यहाँ पर कॉन्सेप्ट ये है कि यदि डेसिमल फॉर्म में रहेगा तो डेसिमल के राइट साइड में कुछ डिजिट्स होंगे जिन पे बार लगा होगा और कुछ ऐसे भी डिजिट्स होंगे जिन पे बार नहीं लगा होगा। केवल दो तरीके के नंबर्स हो सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए 0.3 बार, केवल डेसिमल के बाद आने वाला जो डिजिट है केवल थ्री है और उस पर बार लगा हुआ है। यहाँ पर डेसिमल के बाद आने वाला है टू है और बार लगा हुआ है। यहाँ पर इसको कन्वर्ट यदि करेंगे डेसिमल के फॉर्म में, ए, बार के फॉर्म में, तो ये हो जाएगा 0.40 बार।
तो ये दोनों पे यहाँ बार लगा हुआ है। 0.47, यहाँ पर देखिए ध्यान से, डेसिमल के बाद एक ऐसा भी डिजिट है जिसपे बार नहीं लगा और एक डिजिट ऐसा है जिसपे बार लगा हुआ है, जैसे 7 बार। ओके, और यहाँ भी देखिए एक डिजिट ऐसा है डेसिमल के राइट साइड में जो इस पे बार नहीं लगा है और 3 4 पे लगा है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट पॉइंट है यहाँ पर कि डेसिमल के राइट साइड में यदि बार लगा है और नहीं लगा है तो उसके हेल्प से हम आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, जैसे जैसे हम सॉल्व करेंगे ईच वन, तो हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट से। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सपोज कर लेते हैं, let let x equal to zero point three bar, है ना, x बराबर मान लीजिए। अब इसी x की वैल्यू हम Rational फॉर्म में लाएंगे, तो ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर हम x को ऐसा भी लिख सकते हैं, it implies x equal to zero point three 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 dot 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 ऐसा लिख सकते हैं, क्योंकि 3 तो रिपीट हो रहा है बार बार। अब हम क्या करेंगे कि जो यहाँ पर 3 है इसको हम लेफ्ट साइड में लाएंगे, ठीक है। तो multiplying by 10 we will get ten x equal to, ये हो जाएगा three point three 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 dot dot dot. ये बताइए, एक 3 यदि ये डेसिमल जो है एक बार राइट में जाता है तो ये 3 का जो नंबर है वो तो उतना ही रहेगा ना, क्योंकि 3 तो इनफाइनाइट बार रिपीट हो रहा है। तो यहाँ पर डेसिमल को हम डेसिमल के बाद 3 3 3 तीन बार लिख सकते हैं फिर से, मतलब इनमें कोई चेंज नहीं होगा। ये इतनी बार आ रहा है, 3 कभी कैंसिल ही नहीं होता होता तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, तो हमने यहाँ पर मल्टीप्लाई करके फाइंड कर लिया ten x equal to three point three three three. अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो इसको मान लेते हैं सेकेंड इक्वेशन और इसको मान लेते हैं फर्स्ट इक्वेशन। अब हम करेंगे क्या कि फर्स्ट इक्वेशन को सेकेंड इक्वेशन में से माइनस कर देंगे, subtracting equation one from equation second. तो क्या मिलेगा, देखिए टेन यहाँ पे हो जाएगा टेन एक्स माइनस एक्स यहाँ पर, और यहाँ क्या होगा three point three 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 minus zero point three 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 dot dot dot, है ना, यहाँ भी डॉट डॉट रहेगा। जब माइनस करेंगे तो यहाँ पर डेसिमल के राइट साइड में जो सेम नंबर्स हैं वो सारे कैंसिल आउट हो जाएंगे, जीरो हो जाएगा, और थ्री माइनस जीरो यहाँ पर जो राइट लेफ्ट साइड में है वो सारे मतलब माइनस होकर के थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो यहाँ मिलेगा नाइन एक्स इक्वल टू, यहाँ पर थ्री माइनस जीरो थ्री आएगा, ठीक है, केवल थ्री आएगा यहाँ पर, और it implies यहाँ से आप सॉल्व कर सकते हैं, एक्स इक्वल टू लिख सकते हैं थ्री अपन नाइन, और यहाँ पे कैसे थ्री वन थ्री, थ्री थ्री नाइन, तो मिल जाएगा आपको वन अपन थ्री। तो one upon three is the P upon Q form, means you know of this rational number. Okay, अब यहाँ पर तो डेसिमल के राइट साइड में केवल एक बार था और यहाँ भी एक बार है, तो एकदम इसका जो सॉल्यूशन है एकदम सेम टू सेम ऐसे ही करेंगे, ठीक है। तो आप ये ट्राई कर सकते हो।
और मैं इसका करता हूँ थर्ड, यहाँ पर दो डेसिमल, डेसिमल के राइट साइड में बार दोनों पे लगा है, तो इसका भी सेम तरीके से करते हैं वैसे ही। चलिए third one, zero point four zero four zero and four zero, इसको आप लिख सकते हो जीरो पॉइंट फोर जीरो बार। अब यहाँ पे पहले सपोज कर लेते हैं, let, let x is equal to zero point four zero bar, तो हम यहाँ पर इसको लिख सकते हैं x is equal to zero point four zero four zero four zero, okay, ऐसा लिख सकते हैं, डॉट डॉट डॉट। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जितने पे बार लगा रहेगा उतने से मल्टीप्लाई करेंगे, उतने जीरोज वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना होगा यहाँ पर। तो multiplying by hundred on both sides we will get, यहाँ मिलेगा हंड्रेड एक्स इक्वल टू, यहाँ मिलेगा forty point four zero four zero four zero. देखिए मैं फोर जीरो फोर जीरो कितनी बार भी लिख सकता हूँ, तो मैं तीन ही बार लिख रहा हूँ, यहाँ भी तीन ही बार दिखा रहा हूँ, ताकि यहाँ पे जब हम सब्ट्रैक्शन करें तो ये कैंसिल आउट हो जाए डेसिमल के राइट साइड वाले डिजिट्स, ओके, और ये बिल्कुल हो जाते हैं। तो ये हो जाएगा second equation, this is the first equation. तो हम लिखेंगे कि subtracting equation first from equation second, तो इस इक्वेशन में से इसको माइनस करेंगे तो ध्यान दीजिएगा क्या मिलेगा, हंड्रेड माइनस एक्स कितना आएगा, नाइन्टी नाइन एक्स। और यहाँ यदि माइनस करेंगे तो ये पूरा ब्लॉक ऑफ डिजिट्स और ये block of digits cancel out हो जाएंगे, और फोर्टी माइनस जीरो जो है फोर्टी मिलेगा केवल, ठीक है। अब इसको हम डिवाइड कर देंगे तो यहाँ से मिलेगा हमें x equal to forty upon ninety nine, clear. और ठीक अब ये तो एक, अ, मतलब था, ठीक वैसे ही कर रहे थे जैसे जीरो पॉइंट थ्री कर रहे थे, लेकिन हमें थोड़ा सा एक यूनिक, अ, क्वेश्चन देखना है, वो देखना है जीरो पॉइंट फोर सेवन जिसमें एक बार लगा है जिसमें बार नहीं लगा, इसका कैसे करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ये फोर करते हैं, जीरो पॉइंट फोर सेवन और यहाँ बार लगा है, इसका मतलब कि इसको लिख सकते हैं हम zero point four seven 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 dot dot dot, मैंने सेवन रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो हम सबसे पहले सपोज कर लेंगे let एक्स की वैल्यू जो है इतना है, zero point four seven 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 dot dot dot. अब एक बात यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यहाँ पर यदि दो डिजिट्स हैं जिस पे बार नहीं लगा और जिस पे बार लगा हुआ है, तो जिस पे बार नहीं लगा उसको सबसे पहले आप डेसिमल के लेफ्ट साइड में लाएंगे, मतलब कि टेन से मल्टीप्लाई करेंगे पहले फोर को लेफ्ट साइड में लाने के लिए, उसके बाद दूसरी बार हम सेवन को लाएंगे लेफ्ट साइड में, ठीक है। First of all multiplying by ten in this equation हमें क्या मिलेगा, हम टेन से मल्टीप्लाई इसलिए कर रहे हैं ताकि ये जो जिस पे बार नहीं लगा है उसको सबसे पहले हम लेफ्ट साइड में ला पाएँ। सबको दोनों को मतलब अलग अलग करना है, ये समझ लीजिए। तो पहले हम टेन इंटू एक्स करेंगे तो मिल जाएगा यहाँ पर four point seven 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 dot dot dot, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए केवल फोर को लाने पर ही यहाँ पर डॉट के बाद सेवन सेवन यहाँ पर आ गया। अब उसके बाद हम चाहते हैं कि एक और इक्वेशन मिले जिसमें डॉट के बाद सेवन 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 आ जाए, तो उसके लिए हमें इसका एक सेवन फिर से लेफ्ट में लाना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, फिर से इसमें टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सेवन भी लेफ्ट में आ जाएगा। तो multiplying again by ten we will get hundred x equal to, यहाँ पर टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड एक्स हो जाएगा, यहाँ पर सेवन आ जाएगा लेफ्ट में, मतलब हो जाएगा forty seven point seven seven seven. देखिए सेवन सेवन मैं तीन बार लिख रहा हूँ क्योंकि ये तो इनफाइनाइट टाइम से लिखा गया है, तो आप कितना भी यहाँ पर लिख सकते हैं, कोई असर नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पर माइनस कर देंगे। देखिए डेसिमल के बाद जो यहाँ पर डिजिट्स हैं वो एकदम सेम सेम आ जाएं तो बस आपका आंसर आने वाला है, समझ लीजिए। मतलब इसको मानेंगे आप सेकेंड इक्वेशन, इसको मानेंगे फर्स्ट इक्वेशन, और फर्स्ट इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे सेकेंड इक्वेशन से। तो हंड्रेड एक्स में से यदि टेन एक्स माइनस करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर हम ऐसे खींच लेते हैं, माइनस कर देंगे तो मिलेगा हमें यहाँ पर नाइन्टी एक्स, और यहाँ माइनस यदि करेंगे तो फोर्टी सेवन माइनस फोर ये आपका हो जाएगा फोर्टी थ्री, राइट। और यहाँ पर आप डायरेक्टली फाइंड कर सकते हैं, it implies x equal to हो जाएगा forty three upon sorry forty three upon ninety. This will be your answer. चलिए फिफ्थ कर लेते हैं एक बार, और फिफ्थ को आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले सपोज कर लेंगे let x equal to zero point one three four और थ्री फोर पे बार लगाया, ठीक है। सबसे पहले आप ये जो जिस पे जिस डिजिट पर बार नहीं लगा उसको पहले लेफ्ट साइड में लाएंगे, उसके लिए टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो एक बार इसको हम ऐसा लिख लेते हैं, x equal to zero point one three four. देखिए थ्री फोर रिपीट हो रहा है तो हम लिख सकते हैं three four three four dot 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 ऐसे। अब हम वन को लेफ्ट में लाने के लिए टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो multiplying on both sides by ten we will get ten x equal to यहाँ मिलेगा one point three four three four three four dot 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 ऐसे मिल जाएगा।
अब देखिए ध्यान से, अब जिस पे बार लगा हुआ है मतलब 34, अब 34 को लाएंगे डायरेक्टली लेफ्ट साइड में, तो अब हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हंड्रेड, हंड्रेड से, राइट। तो multiplying by 100 in this equation, इस इक्वेशन को मान लेते हैं फर्स्ट, तो multiplying by 100 in this equation we will get hundred x, sorry thousand x हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर 10 पहले से था, थाउजेंड एक्स इक्वल टू यहाँ हो जाएगा one thirty four point three four three four and three four dot dot dot. देखिए यहाँ पर एक थ्री फोर लेफ्ट में चला गया, तो आगे जो थ्री फोर थ्री फोर आएंगे उसमें से तीन नंबर्स को ले ही सकते हैं बिल्कुल, क्योंकि ये तो इनफाइनाइटली, इनफाइनाइट टाइम्स लिखा हुआ है, ठीक है, तो कोई असर नहीं पड़ेगा। और इसको मान लेंगे इस इक्वेशन को सेकेंड। अब हम यहाँ पर करेंगे क्या, सेपरेट करेंगे इक्वेशन वन को इक्वेशन सेकेंड से। यदि हम इक्वेशन वन को इक्वेशन सेकेंड से सेपरेट करते हैं तो थाउजेंड माइनस टेन एक्स करना होगा, जो कि हमें फाइनली मिल जाएगा सेपरेट करने पर nine hundred ninety x equal to, यहाँ माइनस करेंगे तो मिलेगा हमें, देखिए यहाँ पर ये जो डेसिमल के बाद आने वाले जो डिजिट्स हैं वो इससे कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये सारा जीरो हो जाएगा। अब one thirty four minus one यही बचेगा, तो one thirty four minus one is one thirty three, और यहाँ से डायरेक्टली आप x equal to one hundred thirty three upon nine hundred ninety find कर सकते हैं। तो this is your answer. Zero point zero zero one का आप खुद कर सकते हैं, बहुत आसान है, बस थाउजेंड से मल्टीप्लाई करिएगा ऐसे, यहाँ पर जैसे एक ही बार करना है, यहाँ पर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये सारे के सारे डिजिट्स, अ, लेफ्ट में आ जाएंगे, उसके बाद से जो उधर बचेगा वो माइनस करने के बाद कैंसिल आउट हो जाएगा। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number 9, classify the following numbers as rational और इरेशनल। देखिए twenty under root twenty three rational है या इरेशनल है, केवल हम ये जान करके पता कर सकते हैं कि रेशनल नंबर्स हमेशा टर्मिनेट हो जाते हैं, ठीक है, या टर्मिनेट यदि नहीं होते, मतलब नॉन टर्मिनेटिंग यदि होते हैं तो रिपीट करते हैं, मतलब उनके ब्लॉक ऑफ डिजिट्स रिपीट करते हैं। ये दो बातें आप जानते रहिए। और जो इरेशनल नंबर्स होते हैं उनका डेसिमल एक्सपेंशन नॉन टर्मिनेटिंग होता है प्लस नॉन रिपीटिंग होता है, मतलब रिपीट नहीं करता। यहाँ पर देखिए अंडर रूट ट्वेंटी थ्री, ये under root twenty three irrational number है, क्यों? क्योंकि ये अंडर रूट के बाहर नहीं निकल सकता, और यदि हम इसका डेसिमल एक्सपेंशन करेंगे तो यह नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग होगा। तो this is an irrational number, ठीक है, दिस इज इरेशनल। यहाँ पर देखिए सेकेंड अंडर रूट टू ट्वेंटी फाइव, यदि हम इसको फैक्टराइज करते हैं टू ट्वेंटी फाइव को तो मिलेगा हमें, टू ट्वेंटी फाइव को फैक्टराइज करिए तो फाइव से फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा फोर्टी फाइव, फाइव नाइन जा, तो मतलब मिल जाएगा हमें थ्री थ्री जा और थ्री वन जा। फैक्टराइज करने के बाद हमें मिल गया five into five into three into three, तो ये अंडर रूट से बाहर आ जाएगा, मतलब कि ये फाइव का एक पेयर बाहर आ जाएगा, फाइव इंटू और ये थ्री का एक पेयर, मतलब फिफ्टीन आएगा इसका आंसर। और हम जानते हैं कि fifteen is a rational number, ठीक है, फिफ्टीन इंटीजर है तो all integers are rational numbers, this is a rational number. Okay, यहाँ पर देखिए ये टर्मिनेटिंग डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है, ये टर्मिनेट हो गया है, तो this is a rational number because it is a terminating, it is terminating decimal expansion of a rational number. ये क्या होगा, देखिए यहाँ पर इसमें मैंने एक बात यहाँ पर भूल गया, ये डॉट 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 है, ठीक है। देखिए अब यहाँ देखना होगा कि डेसिमल के बाद जो डिजिट्स आ रहे हैं क्या वह रिपीट कर रहे हैं। देखिए four seven eight, four seven eight ऐसे आ रहा है, मतलब यहाँ पर रिपीट चल रही है। ये नॉन टर्मिनेटिंग है, मतलब टर्मिनेट नहीं होगा, डॉट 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 लगा है मतलब कि ये टर्मिनेट नहीं होगा, बट यहाँ पर जो बार, यहाँ पर जो फोर सेवन एट है वह रिपीट करेगा। तो यदि वो रिपीट करता है, यदि नॉन टर्मिनेटिंग होता है बट रिपीट करता है, नॉन टर्मिनेटिंग हो बट रिपीट करे, रिपीटिंग हो, तो समझ लीजिए वह नंबर क्या है, this number is rational, this number is rational number. Okay, अब यहाँ पे आते हैं, देखिए यहाँ भी डॉट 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 कर रहा है मतलब कि नॉन टर्मिनेटिंग है। डॉट डॉट रहने का मतलब होता है कि नॉन टर्मिनेटिंग होगा, ये नॉन टर्मिनेटिंग है, बट हमें ये ध्यान देना होगा कि रिपीट कर रहा है क्या। यदि रिपीट नहीं करेगा तो इरेशनल होगा। देखिए one zero one, one zero one हो रहा है, फिर जीरो जीरो दो बार हो गया, फिर वन आया, फिर जीरो जीरो थ्री टाइम्स आ गया, फिर यहाँ फोर टाइम्स आ गया। तो जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे जीरो का जो नंबर है वो बढ़ता जा रहा है, तो यहाँ पर रिपीट नहीं हो रहा, माने कि certain block of digits are not repeating. मतलब कि यहाँ पर एक जीरो यहाँ पे आ गया, यदि जीरो यहाँ पर एक ही आता और वन आता तब तो रिपीट करने लगता, लेकिन यहाँ पे दो इंक्रीज हो रहा है, थ्री हो गया, फोर हो गया, इसके आगे के जानते हैं क्या आएगा, फाइव बार जीरो जो है फाइव बार लेंगे फिर वन लिखेंगे, फिर उसके बाद क्या होगा सिक्स टाइम्स जीरो लिखेंगे फिर वन लिखेंगे। तो ये मतलब रिपीट नहीं हो रहा, तो this is an irrational number. आप बता सकते हैं कि it is irrational because it is non terminating and non repeating, correct. और यहाँ ध्यान दीजिए, अब ये नंबर को तो लिख ही दिया है, यहाँ पर बार लगा दिया है, तो बार लगा देने के कारण ही समझ में आ रहा है कि यह रिपीटिंग है। तो this is a non terminating but repeating decimal expansion, therefore this is a rational number.
क्लियर? तो ये हो गया नाइन का conceptual understanding. Question number ten, the following real numbers have decimal expansions as given below. तो यहाँ पर कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, इनका डेसिमल एक्सपेंशन लिखा हुआ है। कह रहा है कि in each case, in each case state whether they are rational और नॉट। तो हमें ईच केस में बताना है कि ये रेशनल है या नहीं है। अब कह रहा है कि if they are rational, यदि आपको ये पता चलता है कि कोई रेशनल है इनमें से, तो एक्सप्रेस यदि किया जाता है उनको पी बाई क्यू के फॉर्म में, जहां पर पी और क्यू क्या है, को प्राइम है, then what can you say about prime factors of Q. कुल मिलाकर यह कह रहा है कि यदि ये रेशनल नंबर है और उसको पी बाई क्यू के फॉर्म में यदि आप रिप्रेजेंट करते हो तो क्यू के प्राइम फैक्टर्स कैसे होंगे, क्यू के प्राइम फैक्टर्स के बारे में आप क्या कह सकते हो, what can you say about that, ये पूछ रहा है। तो बहुत आसान है, सबसे पहले आप ये पता करोगे कि यह रेशनल है या नहीं है। तो देखिए thirty seven point zero nine one five eight ये जो नंबर है रेशनल है क्योंकि ये टर्मिनेट हो गया है, क्योंकि रिपीट नहीं कर रहा, डॉट डॉट करता तब ना होता नॉन नॉन टर्मिनेटिंग, लेकिन तो टर्मिनेट हो चुका है। तो टर्मिनेट यदि हो जाए तो वह रेशनल नंबर होता ही है। तो this is a rational number, this is a rational number. और यदि रेशनल नंबर है तो हमें बताना है कि पी बाई क्यू के फॉर्म में यदि इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो क्यू के फैक्टर्स क्या आएंगे। देखिए रेशनल नंबर है लेकिन ये रेशनल नंबर टर्मिनेटिंग वाला है, यदि टर्मिनेट हो जाता है तो समझ लीजिए ना कि इसका जो डिनोमिनेटर आएगा, मतलब इसको जब एक्सप्रेस करेंगे पी बाई क्यू के फॉर्म में तो क्यू का, क्यू के जो फैक्टर्स होंगे वह टू और फाइव ही केवल होंगे, बस केवल या तो टू होंगे या केवल फाइव होंगे या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन, मतलब two to the power m आ सकता है या five to the power n आ सकता है इनटू दिस, माने कि यही इसके फैक्टर्स हो सकते हैं। जब टर्मिनेट करेगा तब, है कि नहीं, ये टर्मिनेट हो गया है इसलिए ऐसा हो सकता है। तो we can say that the factors of the prime factors of Q must be two and five. ये आंसर हो जाएगा फर्स्ट का। सेकेंड, यहां पर ब्लॉक ऑफ डिजिट्स रिपीट कर रहे हैं तो this is a non terminating, तो this is rational number because this is non terminating repeating. ये नॉन टर्मिनेटिंग है बट रिपीट कर रहा है क्योंकि zero four five six seven ये बार बार आएगा, तो this is a terminating, this is a non terminating repeating decimal expansion, therefore it is a rational number. But इसको यदि हम पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं तो क्यू के बारे में क्या कहेंगे? तो यदि ये नॉन टर्मिनेटिंग है तो क्यू के जो फैक्टर्स होंगे वो केवल टू और फाइव ही नहीं होंगे, कुछ और भी आएगा, मतलब टू और फाइव के अलावा भी कुछ आ सकता है।
तो two to the power m into five to the power n ऐसा भी हो सकता है, और यहाँ पर कुछ और भी आएगा, यह हमें पता नहीं चल पाएगा। थ्री आ सकता है, सेवन आ सकता है, इलेवन आ सकता है, कोई दूसरा फैक्टर भी आ सकता है। तो हम इस केस में यही कहेंगे क्यू के बारे में, यही तो पूछा है ना क्वेश्चन कि what can you say, can you say about prime factors of Q. तो हम ये कहेंगे कि इसको प्राइम फैक्टर्स में टू आएगा, फाइव आएगा और एक और नंबर आएगा, क्योंकि ये नॉन टर्मिनेटिंग है। केवल नॉन टर्मिनेटिंग होने के कारण ऐसा हो रहा है, ये रिपीट कर रहा है इसलिए हो रहा है। अब यहाँ पे आते हैं, देखिए यहाँ पर ये तो आ, यहाँ पे डॉट डॉट को देखकर आपको लग गया कि डॉट डॉट लगा हुआ है मतलब कि नॉन टर्मिनेटिंग है, ठीक है। अब देखेंगे कि रिपीटिंग है क्या, तो देखिए नाइन जीरो वन, फिर जीरो जीरो वन, फिर जीरो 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 वन, मतलब कि जीरो एक बार आया, यहाँ पर दो बार आया, तीन बार, तीन बार आया, फिर चार बार आएगा, ऐसे पांच बार आएगा, मतलब कि यहाँ पे कोई ब्लॉक ऑफ डिजिट्स रिपीट नहीं कर रहे हैं। तो it is a non terminating non repeating, therefore it is an irrational number, it is not a rational number, it is not a rational. तो जब रेशनल नहीं है तब तो हम आगे बढ़ जाएंगे फिर। अब इसमें देखते हैं, तो यहाँ पे डॉट डॉट लगा है मतलब कि नॉन टर्मिनेटिंग है, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग है। अब देखेंगे कि रिपीटिंग है कि नहीं, तो three four seven six eight one seven six eight one, मतलब देखिए seven six eight one, oh sorry seven six eight one, फिर यहाँ देखिए seven six eight one, this number, this block of digit is repeating, ठीक है, seven six eight one seven six eight one बार बार आएगा। इसका मतलब कि दिस इज, इसको लिख सकते हैं ऐसे भी two point three four seven six eight one और उसके ऊपर बार लगा देंगे। तो this is clearly a non terminating repeating decimal expansion. तो नॉन टर्मिनेटिंग है और रिपीटिंग है, therefore this can be expressed as P upon Q. तो पी अपन क्यू के फॉर्म में यदि रिप्रेजेंट करते हैं और ये रेशनल नंबर कहने का मतलब है, तो रेशनल नंबर है, और इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे तो क्यू के बारे में क्या कहेंगे, मतलब इसका इसका जो डिनोमिनेटर होगा वो क्या आएगा, इसके फैक्टर्स क्या आएंगे। तो यदि ये नॉन रिपीटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है और रिपीटिंग है, तो यहाँ पर क्यू में क्यू के फैक्टर्स होंगे टू, फाइव और एक और नंबर होगा जो टू और फाइव के अलावा भी होगा, ठीक है ना, ये एकदम ये नंबर होगा ही होगा, टू और फाइव भले ना हो, लेकिन ये जो तीसरा नंबर है, मैंने टू और फाइव के अलावा कोई एक तीसरा नंबर जरूर होगा यदि रिपीट कर रहा है तो, ठीक है। यही बातें सारी हैं इसमें, इतना ही तो एक्सप्लेन करना था। चलिए, इसमें कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग वाला क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर टेन। तो इस वीडियो में इतना ही। इसके आगे वाले पार्ट्स में आप सारा जो इंसर्ट करते हैं, कैसे दो रेशनल के बीच में कितने इरेशनल नंबर हैं और कितने रेशनल नंबर हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो stay tuned, thank you so much for watching. यदि कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और ज़रूर आप कमेंट करिए कुछ ना कुछ।
तो thank you so much again, bye.